तब से पहले बात कि इलेक्टोरल बॉंड की विवस्था आखिर थी क्या देखिए 2017 में केंद्र सरकार ने संसत के जरिये इंकम टैक्स एक्ट, कमपनीज एक्ट और रिप्रेजेंटेशन आप पिपल्स एक्ट यानि जन प्रतिनिधित्व कानून में कुछ संशोधन किये और उन संशोधनों के बाद लाई गई इलेक्टोरल बॉंड की विवस्था, ये विवस्था ये कहती है कि अगर किसी कॉर्परेट घराने को या किसी को भी बड़ा चंदा देना है किसी राजनितिक पार्टी को तो वो स्टेट बैंक में जाएगा, इलेक्टोरल बॉंड ख कहना था कि इससे पहले काले धन का प्रवाह बहुत ज्यादा था, राजनिति में राजनितिक दलों को ब्लैक मनी मिलती थी, लेकिन अब बैंकिंग चैनल के जरिये ही पैसा दिया जा सकेगा, बड़ा चंदा और ये विवस्था देश हित में है, राजनिति के हित में है, ऐस पाटी के समर्थक हैं, आप नौकरी पेशा व्यक्ति हैं, आपका वेतन आता है, आप छोटी दुकान चलाते हैं, आप छात रहें, शिक्षक हैं, आप कोई भी हो सकते हैं, किसान हो सकते हैं, आपको कोई पाटी पसंद है, और आप उसको 1000, 2000, 3000 ऐसा कोई चंदा देना चाहत और ये जानकारी भी यानि आपने छोटा चंदा दिया आपकी जानकारी गोपनिया रखी जाए ये ठीक है आपका पॉलिटिकल अफिलीशन राजनितिक जुकाओ जो है वो आपका पडोसी ना जाने ये ठीक है लेकिन अगर कोई करोडों का चंदा दे रहा है किसी पार्टी को तो क्या वो बदले में कुछ नहीं चाहेगा वो चाहा सकता है और ये जानकारी गोपनिया रखी जा रही थी इलेक्टोरल बॉंड योजना के तहट यही कहते हुए कि किसी का राजनितिक जुकाओ क्या है ये जानना सही नहीं है किसी के लिए और ये सूचना के अधिकार के तहट राइट टू नो के तहट नहीं आता है सुप्रिम कोर्ट ने काफी साल पहले जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार है 1901 के तहट उसका विस्तार किया था और कहा था जैसे आपको बोलने का अधिकार है वैसे ही जानने का भी अधिकार है सरकार का ये क कि जो उमिद्वार खड़ा हुआ है चुनाओं में उसका अपराधिक रिकॉर्ड क्या है उसके डिगरी क्या है उसके पास संपत्ति कितनी है यह उसके मतदान के लिए जरूरी है कि वो जाने की केंडिडेट कौन है लेकिन पार्टी को चंदा किस ने दिया कितना दिया यह जा पार्टी को आप वोट देने जा रहे हैं जिसकी सरकार आप चाहते हैं कि बने लेकिन आप यह नहीं जानते हैं कि उसको किसने हजारों करोड रुपए का चंदा दिया है और कौन उस पार्टी की नीतियों को प्रभावित कर सकता है जब वो सरकार में आएगी तो तो यह एक वोटर के साथ जानकारी ना मिलने की एक कमी सामने आ रही थी इस कानून में अब सुप्रिम कोट ने क्यों इसे असंवेधानिक करार दिया है हलाकि मेरे वीडियो केस पिछले हिस्से से ही आपको अंदाजा लगने लग गया होगा कि सुप्रिम कोट ने असंवेधानिक क्यो होनी चाहिए उसके नाम पर इस अधिकार को चीनना चाहते हैं उसका हनन करना चाहते हैं इसकी अनुमती नहीं दी जा सकती है अगर किसी ने छोटा चंदा दिया है बिल्कुल उससे गोपनिया रखा जाए लेकिन बीस हजार से ऊपर का चंदा जो के जरिये दिया जाता और जो करोड़ों रुपए तक होता है उसको छुपाना यह वोटर के साथ अन्याय होगा तो संसद ने 2017 में जो संशोधन किये थे रिप्रेजेशन आप पिपल्स एक्ट में इंकम टैक्स एक्ट में उन सब को सुप्रिम कोड़ ने असमवैदानिक करार दिया है कोड़ में सुनवाई के दौरान यह दलील भी दी गई थी कि लेवल प्लेइंग फिल्ड नहीं है यह जो व्यवस्ता है इलेक्टोरल बॉंड की उसकी जितनी भी जानकारी अभी तक मिली है लोगों को या जो भी पता चल पाया है उससे यही पता चलता है कि जो सत्ताधारी पार्टी है केंद्र में बीजेपी उसको लगभग 75% पर्सेंट 75% योगदान या चंदा इलेक्टोरल बॉंड के बहुत जरूरी है लेकिन लोगों के जानने के अधिकार को छीन कर नहीं यह बातें कहते हुए सुप्रिम कोट ने असमवेधानिक करार दिया है सुप्रिम कोट ने यह भी कहा है कि पूर्ण के अधिकार मिल गया था किसी राजनितिक पार्टी को जो कि पहले यह होता था कि उस कंपणी को जो इस साल में स्वित्य वर्ष में जो मुनाफ़ा हुआ है उसका साड़े साथ प्रतिशत तक वो दे सकती थी किसी पार्टी को या अलग अलग पार्टीयों को लेकिन अब वो सीमा हटा दी गई थी यानि एक कंपणी बेहिसाब पैसा दे सकती है किसी पार्टी को यह तमाम बाते सुप्रिम कोट ने मानी कि यह सब गलत है लोकतंत्र के हिसाब से यह गलत है अब हम इस पर आते हैं कि इस से होगा क्या इस फैसले के बाद होगा क्या देखें प स्परिम कोट ने आगे किया कई सुप्रिम कोट ने आगे यह कहा है कि अगर एलेक्टोरल बॉंड किसी कंपनी ने खरीदे थे किसी पार्टी को दिये लेकिन उस पार्टी ने अभी तक उसे कैश नहीं करा या यानि बैंक में देकर आपने खाते में 됩니다 नहीं लिए हैं तो अब उस बॉंड का कुछ नहीं होगा वो पार्टी जाए बॉंड को वापस बैंक को सौप दे और बैंक जिसका पैसा है जिसने बॉंड खरीदे थे जिस कंपनी ने उसको लोटा दे यानि अब इलेक्टोरल बॉंड को कैश नहीं करा सकेंगे उससे पैसे नहीं बेंक एक प्छले 6 साल उसे आप के जानने के अधिकार का हननव हुआ है यानि आप जान नहीं पाए कि किसbed को कितना चंदा दिया वो अधिकार अब आपको सुप्रिम कोट ने दिया है है सुप्रिम कोट ने कहा है कि 6 मार्ण तक स्टेट वएंक उप इंडिया जो की yönelay सी पाटी आई यानि किसने बॉंड खरीदे और किसको दिये यह जो जानकारी यह पिछले 6 साल की उसे 6 मार्च तक चुनाव आयोक को उपलब्द करा दे स्टेट बैंक और चुनाव आयोक 13 मार्च तक उसे अपनी वेबसाइट में सारवजनिक कर दे यानि जब से इलेक्टोरल आयोक की वेबसाइट पर आप जान सकेंगे कि किसने किसको कितना चंदा दिया एक बात और यहां पर कहनी जरूरी है कि अब तो यह यह योजना बंद हो गई है तो क्या पुरानी विवस्था आ जाएगी कि कैश में या ब्लैक मनी के जरिए अब चंदा राजनितिक पार्ट लेकिन गोपनियता और बेहिसाब पैसा दे पाने की जो सुविधा जो दी गई थी चंदा देने वालों को राजनितिक पार्टियों को भी वह बंद की गई है तो सरकार इन बातों का ध्यान रखते हुए दोबारह अगर योजना लाना चाहती है तो बेशक ला सकती है लेकि कर दो कर दो